बसंत पंचमी पर बनने वाली ये रेसिपी जर्दा, मीठे पुलाव, meethe chawal, बहुत ही आसान तरीका मैंने बताया है आपको बनाने का और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। बसंत पंचमी पर ज़रूर बनाइए। बहुत ज़्यादा आसान रेसिपी शेयर की है आपके साथ और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड Subscribe ज़रूर कीजिए। यहाँ पे मैंने लिए है बासमती राइस एक कप। आप यहाँ पे जो नॉर्मल राइस होते हैं वो भी आप ले सकते हो। अगर आपके पास कप नहीं है, यहाँ पे कोई कटोरी वगैरह भी आप सेट कर सकते हो। एक कप चावल के लिए आपको चार गुना ज़्यादा पानी यहाँ पे गर्म करना है और इसमें मैं ऐड कर दूँगी केसर के धागे कलर के लिए। अगर आपके पास केसर ना हो तो यहाँ पे आप कलर भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे वन फोर चम्मच के करीब कलर यूज़ किया है। और यहाँ पे आपको राइस को धो के इसे तुरंत ऐड करना है। यहाँ पे आपको राइस को बिल्कुल भी भिगोना नहीं है। और आपको चावल को जैसे हम बिरयानी के लिए पकाते उससे थोड़ा सा ज़्यादा आपको कुक करना है। और यहाँ पे आपको चावल को 80 परसेंट पकाना है जब तक कि ये अच्छी तरह से दो हिस्सों में टूट ना जाए। तो चलिए इसे पका लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे हमारे चावल पक चुके हैं। इसे मैं अच्छी तरीके से छान लिया है मैंने। छान के एक साइड मैंने रख लिया है इन्हें। यहाँ पे मैं ले लूँगी एक पैन, उसमें मैं ऐड करूँगी घी को आप पिघला के ऐड कीजिए तो हमारी रेसिपी बहुत ही ज़्यादा सही बनेगी। यहाँ पे मैंने ऐड किया है चार से पाँच चम्मच के करीब घी और यहाँ पे मैं ऐड करूँगी बादाम कटे हुए। इन्हें आपको ज़्यादा भूनना नहीं है, सिर्फ एक मिनट के लिए आपको। अब इसमें मैं ऐड करूँगी जो मैंने चावल नितार के रखे थे, उन्हें आपको ऐड करके अच्छी तरीके से मिलाना है और ऐसे ही आपको पकाना है इसे दो से तीन मिनट के लिए। और देखिए फ्रेंड, इसको अच्छी तरह से आपको चलाते हुए पकाना है। बहुत ज़्यादा अच्छी रेसिपी है। मेरे चैनल पर और भी रेसिपी है येलो कलर, आप उन्हें भी ट्राई कर सकते हो। और यहाँ पे मैं ऐड करूँगी एक कप के लिए आपको आधा कप यहाँ पे शुगर ऐड करना है। आप चाहे तो अपने टेस्ट के अनुसार ज़्यादा या कम शुगर ऐड कर सकते हो। मेरे चैनल पर आपको केसर पेड़ा और केसर बर्फ़ी की रेसिपी मिल जाएगी, उन्हें भी आप ट्राई कर सकते हो, क्योंकि येलो कलर बहुत ज़्यादा पसंद होता है माँ सरस्वती को। तो ये रेसिपी का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इसे आपको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है शुगर और यहाँ पे चावल को। ये देखिए फ्रेंड, अच्छी तरीके से यहाँ पे मिक्स हो चुका है हमारा चावल और शक्कर। और यहाँ पे मैं ऐड करूँगी वन फोर चम्मच के करीब इलायची पाउडर। इसे बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा हमारे पुलाव में। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, आपको जो फ्लेवर पसंद है आप उसे भी ऐड कर सकते हो। तो चलिए अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेती हूँ।
और मेरे चैनल पर और भी रेसिपी है केसर कलर की, आप उन्हें भी ट्राई कर सकते हो। यहाँ पे मैंने केसरी पेड़ा बनाया है और यहाँ पे मैंने केसरी बर्फ़ी बनाई है, उन्हें भी आप ज़रूर बना सकते हैं बसंत पंचमी पर। तो इनका लिंक आपको दे दूँगी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इसे मैं कुक करके पकाऊंगी 10 से 15 मिनट के करीब। तो ये देख सकते हो आप, अच्छी तरीके से चावल पे कोटिंग आ गई है, यहाँ पे शाइनी हो गए हमारे चावल। तो आपको तब तक ही पकाना है जब तक कि अच्छी तरीके से घी ना रिलीज़ करने लगे। तो ये देखिए हमारे मीठे पुलाव जर्दा यहाँ पे रेडी हो चुका है। चलिए थोड़ा मैं ऐसे अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेती हूँ। और बहुत ही ज़्यादा खिला खिला बना है जर्दा, हमारा हमेशा खिला खिला ही बनना चाहिए। तो इसीलिए आपको यहाँ पे बासमती राइस अगर आपने यूज़ किया तो उसका बहुत ही अच्छा आपको रिज़ल्ट मिलेगा। मार्केट का यहाँ पे आपको जर्दा बिल्कुल फेल लगेगा ये रेसिपी के सामने। तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिए। तो चलिए यहाँ पे मैं सर्व कर लेती हूँ। और ऊपर से मैं थोड़े से कटे हुए बादाम और कटे हुए पिस्ते से गार्निश करूँगी, क्योंकि येलो कलर के ऊपर जो वाइट और ग्रीन बहुत ही अच्छा खिल के आता है कलर। तो आप इसकी जगह पे कोई और भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, ये रेसिपी अगर आपको थोड़ी भी पसंद आए तो please like share and subscribe करना बिल्कुल ना भूलिए। आप देख लेते हो रेसिपी पर प्लीज़ Subscribe करना भूल जाते हो। Subscribe करना बिल्कुल भी फ्री है, इसके लिए आपका एक भी पैसा नहीं लगता। तो प्लीज़ अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ Subscribe कीजिए। और आपको अगर वीडियो ना भी पसंद आए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो क्यों पसंद नहीं आई। मैं नेक्स्ट वीडियो में उसे अच्छा करने की कोशिश करूँगी। तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही अगले वीडियो में। बाय।